नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपकी अपनी YouTube channel RNS education news में। तो दोस्तों, सेकंड ग्रेड शिक्षक भर्ती 2018 9000 जो चयनित साथी हैं उनके लिए बड़ी अपडेट, द्वितीय श्रेणी शिक्षक भर्ती। दोस्तों, शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा ने आरपीएससी को पत्र लिखा है और देखिए यहाँ पर दोस्तों राजस्थान पत्रिका की आज की जानकारी है और इसमें कहा गया है 9000 बेरोजगारों को जल्द मिलेगा नौकरी का तोहफा। जी हाँ दोस्तों, ये आज के पत्रिका की खबर है और आप सीकर संस्करण को भी देख सकते हैं। तमाम संस्करण में ये जानकारी प्रकाशित की गई है। पूरी जानकारी देख लेते हैं इसमें क्या कुछ कहा गया है। तो प्रदेश के 9000 बेरोजगारों को जल्द नौकरी मिल सकती है। द्वितीय श्रेणी शिक्षक भर्ती 2018 की राह में आ रहे पेच को सुलझाने के, के लिए शिक्षा मंत्री ने आरपीएससी व महाधिवक्ता को पत्र लिखा है। शिक्षा विभाग के पास राजस्थान लोक सेवा आयोग से चयनित अभ्यर्थियों के दस्तावेज आते ही जांच प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। इसके बाद चयनित अभ्यर्थियों को मंडल आवंटित किए जाएंगे। इस पूरी कवायद को देखते हुए माना जा रहा है यदि न्यायालय से भर्ती को हरी झंडी नहीं मिली तो अस्थायी आधार पर मंडल आवंटित होंगे। तो ये कहा गया है दोस्तों इसमें कि राजस्थान लोक सेवा आयोग के पास चयनित अभ्यर्थियों के दस्तावेज आते ही जांच प्रक्रिया शुरू की जाएगी और उसके बाद जो मंडल आवंटित होते हैं वो यहाँ पर आवंटित किए जाएंगे। और अगर न्यायालय से यानी कि कोर्ट में दोस्तों भूतपूर्व सैनिकों का भी मामला है तो अगर वहाँ से भी कोई राहत नहीं मिलती है तो अस्थायी आधार पर मंडल आवंटित किए जाएंगे। और ये गोविंद सिंह डोटासरा का स्टेटमेंट आप लोग देख सकते हैं। जल्द देंगे नियुक्ति, विभाग द्वितीय श्रेणी शिक्षक पदों पर जल्द नियुक्ति के लिए जुटा हुआ है, यानी कि कार्य जारी है दोस्तों सेकंड ग्रेड शिक्षक बंदों की नियुक्ति का। और इसके लिए गोविंद सिंह डोटासरा ने भी कह दिया है कि इस पर जल्द नियुक्ति की जाएगी। अब देखिए दोस्तों, जो टोटल जो पदों का जो गणित है वो आप लोग देख सकते हैं कितने अभ्यर्थी थे और ये टोटल पोस्ट हैं। संस्कृत की हम बात करें दो हज़ार उनतीस सबसे ज़्यादा पोस्ट एसएसटी, उसके बाद है उन्नीस सौ चौवन, हिंदी की पंद्रह सौ अड़सठ, विज्ञान की ग्यारह सौ बहत्तर हैं, गणित की सात सौ सत्ताईस, इंग्लिश की आठ सौ उन्नीस, उर्दू की एक सौ अठारह, सिंधी की चार, पंजाबी की तिरानवे और टीएसपी की आठ सौ अड़तीस। तो इस तरीके से तकरीबन नौ हज़ार जो जो पद हैं सेकंड ग्रेड शिक्षकों के, उन पर जल्द नियुक्ति होने वाली है। अब देखिए शिक्षा विभाग इन पेच को सुलझाने में जुटा हुआ है। पूर्व सैनिकों का दोस्तों आप सभी को पता है कि पूर्व सैनिकों का रिजल्ट भी आरपीएससी ने जारी नहीं किया था, तो इसके लिए भी शिक्षा मंत्री ने महाधिवक्ता डबल ए जी साहब को लिखा है कि वो जल्द से जल्द इसको क्लियर करें और इसमें जल्द सुनवाई की आस है। फार्म भेजने को भी कहा है। शिक्षा मंत्री ने लोक सेवा आयोग को पत्र भेजा है और अगले सप्ताह तक चयनित अभ्यर्थियों को विस्तृत आवेदन फार्म मिलने की संभावना है।
अगले सप्ताह तक ये जो फार्म है ये मिलने की संभावना है। अटकी जांच प्रक्रिया पूरी होगी तो इस महीने के अंत तक सभी चयनित अभ्यर्थियों के आवेदनों की जांच के बाद मंडल आवंटन की प्रक्रिया पूरी होगी। यानी कि इसी महीने, ये जो मई का महीना चल रहा है, इसी महीने के अंत तक ये जो जांच प्रक्रिया है ये पूरी कर ली जाएगी। तो दोस्तों ये बड़ी अपडेट है। और 9000 जो चयनित बेरोजगार साथी हैं जो सेलेक्टेड हो गए थे दो हज़ार सेकंड दो हज़ार अठारह की सेकंड ग्रेड शिक्षक भर्ती में, तो उनको दोस्तों ये जो है मई के अंत तक खुशखबरी मिल सकती है। तो दोस्तों ये अपडेट था आप लोगों के लिए, 9000 बेरोजगारों के लिए। धन्यवाद आप सभी का वीडियो देखने के लिए और ये जानकारी आप पत्रिका न्यूज़ पर भी देख सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।